दोस्तों, आज के समय में CSC id लेना काफ़ी डिफ़िकल्ट हो रहा है और काफ़ी सारे लोगों को CSC id अप्रूवल नहीं हो पा रहा है। ऐसे में काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो दुकान खोले हुए हैं या कोई ऑनलाइन से जुड़ा काम करते हैं, उनको सीएससी का काफ़ी इम्पोर्टेंट आवश्यकता है, तो कैसे वो CSC id का उपयोग कर सकते हैं। तो इसके लिए जो तरीका हम बताएंगे ये CSC operator id के बारे में हम बताने जा रहे हैं। operator id एक सीएससी वीएलई जो होते हैं जिनके पास आईडी होता है, वो operator अगर किन्हीं को बनाते हैं तो वो जितने एक्सेस वो खुद कर पाते हैं उतने तमाम कामों को आप खुद से एक operator बनकर भी कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको उनके साथ रहना होगा, आप कहीं भी रह रहे हैं, अगर किन्हीं के आपके दोस्त में या किन्हीं के पास अगर CSC id है तो पांच operator को वो नियुक्त कर सकते हैं, यानी पांच operator का आईडी वो बना सकते हैं। इस video में प्रॉपर जानकारी देंगे कि अगर कोई लोगों के पास CSC id है तो कैसे operator को बनाएंगे, कैसे operator id बनाना है, जिसकी पूरी जानकारी सरल और आसान भाषा में आपको समझाने की कोशिश करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि इस video को अंत तक देखिए ताकि पूरी जानकारी समझ में आ पाए। Video अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, साथ ही चैनल को Subscribe Kare ताकि आने वाले जितने भी video की नोटिफिकेशन होगी आपको मिल पाएगी। चलते हैं अपने स्क्रीन पर और सारी जानकारी आपको डिटेल में समझाते हैं।
CSC operator id बनाने के लिए सबसे पहले आपको आना होगा डिजिटल सेवा के ऑफिशियल Website पे। इस Website का लिंक हमने video डिस्क्रिप्शन में या Online update stm dot in के Website पे भी आएंगे। तो यहाँ पर एक सर्च का जो बॉक्स मिलेगा जिसमें आपको सर्च करना है CSC operator id और सर्च पे क्लिक करेंगे, आपके सामने डिटेल आर्टिकल आएगा CSC operator id kaise banaye। जैसे यहाँ पर समझ लीजिए, जैसे CSC operator id जो भी लोग बनाएंगे इनमें क्या-क्या आपको सर्विस मिलेगी, क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको देने पड़ेगी, वो कंप्लीट प्रोसेस आपको बताई गई है। और ये आईडी क्या है, इससे क्या फ़ायदे हैं, वो सारी जानकारी आप यहाँ पर आकर समझ सकते हैं। हमने डायरेक्ट आपको लिंक उपलब्ध करा दिया है CSC operator id कैसे क्रिएट करना है, जिसका अगर कोई लोग CSC id के लिए रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं उसका भी आपको यहाँ पर लिंक मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करके आप सीएससी के लिए भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, जिसकी पूरी जानकारी हमने आपको बताया है। तो फिलहाल अभी हम बात कर रहे हैं CSC operator id के लिए, तो आप इस पर क्लिक करेंगे, आप इस Website पे आ जाएंगे। इस Website पे आने के बाद जो भी वीएलई होंगे जो आपको operator बनाना चाहते हैं तो उनका यहाँ पर CSC id डालना है, साथ ही उनका जो पासवर्ड होगा वो डालेंगे, इस कैप्चा कोड को डालेंगे, एक ऑप्शन मिलेगा साइन इन का, जिस पर क्लिक करेंगे। इस प्रकार आप लॉगिन होंगे, थोड़ा सा आपको वेट करना है और यहाँ से सीएससी के द्वारा जितने भी सर्विस होती है, जैसे गवर्नमेंट का हो, इंश्योरेंस का हो, इलेक्ट्रिसिटी का हो या फास्ट ट्रैक का हो या टेलीकॉम इंडस्ट्री का हो, इस प्रकार डीटीएस, हेल्थ, गैस, इस प्रकार की जितने भी सर्विस होती है इन तमाम सर्विस का एक्सेस अगर आप चाहें तो एक CSC operator बनाकर भी उनको आप दे सकते हैं। तो इसके लिए operator कैसे बनानी है वो सारी जानकारी आपको बताते हैं। इसके लिए सिंपली आपको यहाँ पर नीचे से एक ऊपर में आएंगे तो एक अकाउंट का ऑप्शन मिलता है। नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा ऑपरेटर्स का, जिस पर क्लिक करेंगे आप पांच operator को आप बना सकते हैं। बनाने का बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। यहाँ पर प्लस वाले पे क्लिक करना है, यहाँ पे ऐड operator लिखा है जिस पर आप क्लिक करेंगे तो सबसे पहले जो भी operator आप नियुक्त करना चाहते हैं उन operator का जो भी आधार नंबर होगा वो डालेंगे, उनका जो भी नाम होगा आधार कार्ड पे वो डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ जो उनके आधार कार्ड पे होगा उसी अकॉर्डिंग यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ को आपको डालना है। फिर उनका जेंडर आप सेलेक्ट करेंगे, उनका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दोनों आपको डालना है। और यहाँ पर देखेंगे सेंड ओटीपी का विकल्प मिलता है, तो ईमेल मोबाइल दोनों को आपको वेरीफाई करना है। इस प्रकार आप चेक करेंगे, एक आपको मेल पर आपका जो ओटीपी है ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है और एक ऑप्शन मिलता है वैलिडेट का, जिस पर क्लिक करेंगे इस प्रकार आपका ईमेल वेरीफाई होता है। उसी अकॉर्डिंग आपको मोबाइल नंबर को वेरीफाई करना है, उसके बाद नंबर भी आपका वेरीफाई होगा। यहाँ पर I agree करना है, एक ऑप्शन मिलता है सबमिट का, जिस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे इस प्रकार देखेंगे आपका जो operator है वो नियुक्त हो चुके हैं और आपका जो operator का आईडी और पासवर्ड है इनके जो रजिस्टर ईमेल आईडी है जिस पर भी सेंड कर दिया गया होगा। तो अभी फ़िलहाल हम इनके मेल को चेक करते हैं कि इस पे आया है या नहीं आया है। तो आप देखेंगे एक आपको मेल आएगा CSC ID created successfully, आप जिस पर क्लिक करेंगे और आपका जो operator id है वो क्रिएट हो चुका है। नीचे में देखेंगे आपका आईडी और पासवर्ड इस प्रकार मिल जाता है, जिसके मदद से आप लॉगिन कर सकते हैं। अब लॉगिन करने के लिए फिर से वही काम आपको करना है, सीएससी के जो ऑफिशियल Website है जिस पे आपको आना है, जिस प्रकार एक वीएलई लॉगिन करते हैं सेम उसी अकॉर्डिंग लॉगिन वाले पे क्लिक करेंगे और जो अभी आपको CSC id मिला है operator के लिए और पासवर्ड मिला है उसको डालेंगे, कैप्चा को डालेंगे, एक ऑप्शन साइन इन का मिलेगा जिस पर क्लिक करेंगे। इस प्रकार आपका जो डैशबोर्ड है लॉगिन होगा, थोड़ा सा आप वेट करेंगे और आप देखेंगे इस प्रकार आप लॉगिन हो जाते हैं। लॉगिन होने के बाद जितने भी काम जो है एक CSC VLE कर पाते हैं वो सभी एक्सेस आपको यहाँ पर दे दिए गए हैं, जैसे आप जो भी काम उनको मिलता है वो आप यहाँ से कर सकते हैं। एक ही इसमें फ़र्क है कि इसके जो वॉलेट होते हैं, अब देखिए यहाँ पर कैसे पता चलेगा कि ये आपका जो operator id है या मेन अकाउंट है। तो अब अकाउंट वाले पे क्लिक करेंगे तो उस वाले में अगर CSC VLE अगर आप होंगे तो यहाँ पर चार ऑप्शन आएंगे, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे दो ही ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर यही है कि वैलेट में रिचार्ज आप खुद से नहीं कर सकते हैं, वैलेट में रिचार्ज जो वीएलई है, जो वीएलई करेंगे वही रिचार्ज आप कर सकते हैं। तो पहला काम आपका आईडी मिलने के बाद करना है, अपने प्रोफाइल माई प्रोफाइल का जो विकल्प मिलता है जिस पर क्लिक करें और जो पहले पासवर्ड अभी आपको टेम्प्रोरी जो मिला है उसको पहले आप चेंज कर लेंगे। उसके बाद आप अपना जो वैलेट का पिन है उसको भी आप सेट कर लेंगे, ताकि जो भी पेमेंट आप करेंगे तो आपसे पिन मांगा जाएगा, वो पिन डालकर आप कर सकते हैं। तो इस प्रकार हमने आपको सारी जानकारी बताया कि एक operator id kaise बनाई जाती है, साथ ही आप किस प्रकार काम करेंगे जिसके लिए आपको पूरी एक्सेस दे दी गई है, आप किसी भी लाइन का काम कर सकते हैं।
दोस्तों अभी आपने देखा CSC operator id के लिए कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे उस आईडी पासवर्ड को एक्टिवेट करना है, जिसकी सारी जानकारी हमने आपको लाइव दिखाया। मैं आशा करता हूं ये video आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर video पसंद आया होगा तो लाइक शेयर जरूर करें, साथ ही चैनल को अवश्य Subscribe Kare ताकि आने वाले सारी अपडेट आपको मिल पाएगी समय पे। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।